जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं एक और बड़ी अपडेट की तरफ। ये अपडेट है शिक्षक बहाली को ही लेकर, जहां पर जो भी छात्रों ने EMRS का फॉर्म भरा था टीचिंग वाले पोस्ट को लेकर। अब यहाँ पे आपको बता दें कि TGT का और PGT का यहाँ पर फाइनली रिजल्ट दे दिया गया है, यानी कि आप लोगों का रोल नंबर पीडीएफ दे दिया गया है। अब आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, जो भी आप छात्र हैं, किस के लिए आपने यहाँ पे फॉर्म भरा था, TGT के लिए या PGT के लिए, इन दोनों के लिए कौन से सब्जेक्ट के लिए। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा अगर आपको इसका रिजल्ट चाहिएगा तो, है ना। और आप हमारे Education Key86 के Telegram पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे सभी पीडीएफ आपको शेयर कर दिए गए। EMRS का ये वेबसाइट थोड़ा स्लो चल रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पर अपना रिजल्ट देखने के लिए लिंकअप किए होंगे और यहाँ पे जो है इसलिए ये जो है वेबसाइट का सर्वर बहुत स्लो चल रहा है। तो मैंने एक यहाँ पे जो है आप लोग के लिए रिजल्ट डाउनलोड किया है। ये रिजल्ट देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर जो है ये national education society for tribal students के लिए जो आ, समिति है, ये ये समिति के जरिए ये परीक्षा ली गई, जहाँ पर EMRS school हैं जितने भी, उनमें शिक्षकों की भर्ती को लेकर ये रिजल्ट हुआ, ये एग्ज़ाम हुआ, जहाँ पे आपने 16, 17 और 23 और 24 तारीख को इन चार तिथियों में अपनी परीक्षा दी टीचिंग और कुछ नॉन टीचिंग वैकेंट पोजीशंस के लिए। कुल देखिएगा तो 10,000 के आसपास की वैकेंसी थी, है ना, 10,931 कुछ वैकेंसीज थी जिसके लिए आप लोगों ने आवेदन किया। तो ये कहना है इनका। पर ये जो रिजल्ट है ये मैंने डाउनलोड किया है PGT हिंदी का। सेम सारा का सारा नोटिफिकेशन एक जैसा है सब में, बस नंबर ऑफ सिलेक्शन कैंडिडेट कितने हैं वो आप देख सकते हैं अपने पीडीएफ में। अब सब पीडीएफ तो मैं यहाँ पे डाउनलोड करके आपको नहीं दिखलाऊंगा, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो ये जो है मैं पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा अपने Telegram पे, तो आप हमारा Telegram डाउनलोड कर लीजिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा वहाँ पर जाके। तो यहाँ पे बोला जा रहा है दोस्तों कि ये जो एग्ज़ाम है आपका ESSE 2023, जो कि दिसंबर महीने में हुआ है आपका, है ना, ये EMRS का एग्ज़ाम है जो कि EMRS staff selection examination 2023 हुआ है 16, 17 और 23, 24 को। PGT हिंदी का ये रिजल्ट है, ये प्रोविजनली रिजल्ट बोला जा रहा है ना, provisional result has been prepared. और यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट का दिया गया है कैटेगरी वाइज रिजल्ट। अनरिजर्व में इकतालीस इक्यासी स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, E B E O B C में यहाँ पे चौवन हुए हैं, EWS में बीस हुए हैं, SC में तीस हैं, ST में पंद्रह हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए number of provisionally selected candidate हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आइएगा तो आपको एक नोट लिखा गया है। अब इस नोट को समझिएगा, roll number of provisionally shortlisted candidate. अब आपको शॉर्टलिस्टेड लिस्ट कहाँ मिलेगा, तो नीचे आइएगा तो यह आपका शॉर्टलिस्टेड रोल नंबर दिया गया है जो लोग सेलेक्ट हुए हैं। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि roll numbers of provisionally shortlisted candidate are attach with notice and candidates selected in the list will not have any right to claim appointment. अभी देखिए आपको बता दें कि इस रिजल्ट में अगर आपका रोल नंबर है तो आपको क्लेम नहीं करना है कि आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग लेटर है ये, है ना, अपॉइंटमेंट लेटर है कि आप अपॉइंटमेंट आपका हो गया, नहीं, अभी एक प्रोसेस बा, बाकी है जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का है। अब मान लीजिए कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपके डॉक्यूमेंट ही नहीं पाए गए जिससे कि आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो सके, आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया आप फुलफिल कर सके और आपने एग्जाम पास कर लिया, तब तो आप बाहर हो जाएंगे। तो ये एक प्रोविजनली इसको रिजल्ट बोला जा रहा है। तो roll number provisionally shortlisted candidate are attach with the notice and candidate selected in the list will not have any right to claim the appointment. If found ineligible, अगर आप पाए जाते हैं यहाँ पे ineligible at any stage of recruitment, the candidature of the provisionally selected candidate given in the list shall be subject to the fulfillment of eligibility condition and other condition to mention in the advertisement. मतलब कि अगर ऐसा पाए जाते हैं कि एडवर्टीजमेंट में जो भी एलिजिबिलिटी है उसमें अगर आप फुलफिल नहीं करते हैं तो भाई आपको कैंडिडेचर आपका रद्द कर दिया जाएगा। सीधी सी बात है, यहाँ पे ये नोटिस है। The candidate will require to produce the original certificate. अब देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें मांगी गई है। अगर आप कैटेगरीज में हैं, है ना, एलिजिबिलिटी तो खैर होगा ही आपका पढ़ाई को लेकर, जैसे कि एलिजिबिलिटी, रिजर्वेशन और educational qualification, category like S C, S T, O B C, E W S, P W D, E S M, अगर आप इन कैटेगरी से हैं तो इनका सर्टिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। और कब, तो आपके फॉर्म भरने के लास्ट डेट के पहले का होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। And the other relevant documents at the time of their document verification, जब आपका डीवी होगा उस समय आपको ये सारे जो है दस्तावेज आपको अपने पास रखने होंगे। ये आपको पता होना चाहिए कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट एक तो होना ही चाहिए, जितने भी डॉक्यूमेंट आपसे मांगे गए थे उस समय एलिजिबिलिटी को लेकर और रिजर्वेशंस को लेकर, ठीक है, ये समझ गए चीजें। They are therefore advise to keep the said document ready with them. अच्छा रखिएगा इसको साथ में। The above shortlisted candidate shall notify shortly about the date, time and venue of for document verification. यानी कि अभी देखिए कोई डेट मेंशन नहीं किया गया है, आपको लगातार इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करते रहना होगा कि कब आपका जो है शॉर्टलिस्टेड छात्रों का यहाँ पर डेट, टाइम और वेन्यू बताया जाएगा। इसके लिए आपको प्रोविजनली जो शॉर्टलिस्ट है इससे आपको एक क्लियर है, तो आप अपना रोल नंबर चेक कीजिए पहले तो, और अगर रोल नंबर है तो अपने डॉक्यूमेंट्स का तैयारी शुरू कर दीजिएगा।
हर डॉक्यूमेंट्स को दो दो कॉपी बना के एक फोल्डर बना के अलग से रख लीजिएगा, ठीक है। और आपको बता दें कि यहाँ पे ना तो सिर्फ TGT का बल्कि PGT का ये और TGT का दोनों का रिजल्ट हो गया है जिन छात्रों का यहाँ पे है। और मैंने सबका रिजल्ट यहाँ से डाउनलोड करके, है ना, ये तो जैसे कि हिंदी का है तो 200 लोग हुए हैं, अंग्रेजी में शायद 246 लोग हुए हैं सिलेक्टेड, है ना, इंग्लिश में। तो उसी तरह जितने भी लोगों का ये पीडीएफ है मैं आपको शेयर कर दे रहा हूँ अपने Telegram पे, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कीजिएगा। तो ये एक जानकारी है दोस्तों, और इसको आप लोग प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी और अपने डॉक्यूमेंट्स में। अब देखिए डॉक्यूमेंट्स की बात करूंगा मैं, है ना, तो पहला डॉक्यूमेंट्स तो आपका मैट्रिकुलेशन का आपके पास होना चाहिए, ठीक है। दूसरा डॉक्यूमेंट्स आपका इंटरमीडिएट और इसका सर्टिफिकेट भी, दोनों का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों ही, ठीक है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों ही चाहिए। तीसरा चीज़ यहाँ पे आपका ग्रेजुएशन का। हाँ, अब देखिए यहाँ पे चूंकि TGT का और PGT का बात हुआ है तो आपका बीएड, चौथा डॉक्यूमेंट आपका बीएड है ना, ग्रेजुएशन के बाद का बीएड भी जरूरी है। अच्छा, पांचवा जो डॉक्यूमेंट्स है आपका, है ना, नीचे लिख देता हूँ मैं फिर से एक बार यहाँ पे देखिएगा। पहला डॉक्यूमेंट्स आपका जो है मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट और मार्कशीट, फिर उसके बाद इंटरमीडिएट दूसरा डॉक्यूमेंट है जो कि सर्टिफिकेट और मार्कशीट, तीसरा डॉक्यूमेंट्स आपका ग्रेजुएशन जहाँ पे सर्टिफिकेट और मार्कशीट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे और लिखिएगा क्योंकि बहुत सारे लोग हो सकता है कि यहाँ पे उनका अभी सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, है ना, जो मूल प्रमाण पत्र है नहीं निकाले रहते हैं कॉलेज से, तो अब निकाल लीजिएगा जाकर। चौथा है आपका दोस्तों बीएड, क्योंकि बीएड तो अनिवार्य था यहाँ पर, है ना, तो उसका सर्टिफिकेट और मार्कशीट। पांचवा जो डॉक्यूमेंट है आपका पीजी का है, चूंकि PGT के लिए आप लोगों ने यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन तो किया ही होगा, उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ठीक है। और छठा डॉक्यूमेंट जो है दोस्तों आपका टीईटी परीक्षा, है ना, टीईटी परीक्षा जिसके लिए आपने आवेदन किया होगा, है ना, जैसे कि टीईटी परीक्षा, जैसे कि अगर आप लोगों ने सीटेट पेपर टू दिया होगा यहाँ पे, है ना, चूँकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि नाइन टू टेन के लिए आवेदन किए हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे टीईटी परीक्षा का रिजल्ट भी शायद मांगा गया था, शायद नहीं, ये नहीं था शायद, है ना, ये नहीं था। टीईटी परीक्षा का यहाँ पे जो है आपका मार्कशीट नहीं यहाँ पे मांगा गया था, ठीक। तो इतने जो है पांच डॉक्यूमेंट्स अपने पास कंप्लीट बना के रखिएगा, इससे जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब बाकी जो है आपके सर्टिफिकेट कौन-कौन चाहिए, तो बाकी सर्टिफिकेट आपका रिजर्वेशन से संबंधित चाहिए। तो अगर आप कैटेगरीज में हैं like S C S T, P W D या फिर ई एस एम, या फिर अगर आप ओ बी सी कैटेगरी से हैं या ई बी सी कैटेगरी से हैं, है ना, तो आपको यहाँ पे, या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं, तो इसका जो है आपको रिजर्वेशन यानी कि आपका प्रमाण पत्र चाहिए, है ना, जिस कैटेगरी या जाति से है उसका प्रमाण पत्र। ओबीसी से है तो आपको एक एनसीएल भी लगेगा, याद रखिएगा। और ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट जो है आप लोग जो है ब्लॉक लेवल पे नहीं, ये सभी के सभी जो है आप लोग जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बनवाएंगे, अगर बना हुआ होना चाहिए तो ये आपको पता होना चाहिए। जब फॉर्म भरा जा रहा था तभी बोला गया था उस समय। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको ये जानकारी दी, कृपया करके इस वीडियो को साझा करेंगे और भी जो भी अपडेट आ रहा है हम आप तक शेयर करेंगे। बाकी आप लोग जो है इस वेबसाइट का लिंक भी हमने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग यहाँ पे आएंगे तो देखिएगा तो एक आपका लिंक चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो व्यू ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसका पेज ओपन हो जाएगा, और या फिर आप यहाँ पर शेड्यूल पे क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ से जो है आप अपना रिजल्ट सारा का सारा लिस्ट वाइज देख सकेंगे। अगर खुलता है तो ठीक है, नहीं तो इसका सारा का सारा पीडीएफ जो है मैंने Telegram पे शेयर कर दिया है, आप वहाँ से चेक कीजिएगा। जय हिंद।